नमस्कार दोस्तों आपका बोज़दों स्वागत में आजम बात करेंगे किस तरह से आप अपनी वर्डपरेस की वेबसर का मोबैल वर्जिन बना सकते हो जैसे कोई यूजर आपकी वेबसर मोबैल में खुले का तो अलग डिजैन आएगी अगर आपकी वेबसर कोई यूजर डेश्टॉप में ओपन करेंगे तो अलग डिजैन आएगी तो इसी तरह की डिजैन आप किस तरह से कर सकता आपकी वर्डपरेस की वेबसर के साथ इसके बार में बात करने वारा है तो यह सब कुछ जानने के लिए वीडियो देखते दिए हमें आपको एक्जैमल दिखाना चाहत हो कि किस तरह से अब जो आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा किस तरह से आप अपनी वेबसर के दो तरिके के वर्जन बना सकते हो यह तो जैसे को यूजर आपकी वेफेड मोबेल में ओपन करेगा तो अलग डिजैन आएगी और जैसे को यूजर आपकी वेफेड डेक्स्टोप में ओपन करेगा तो अलग डिजैन आएगी और इसे यहाँ पर आपकी वेफेड में यहाँ ट्राफिक आने की पोस नेकिन यहां पर दिफिकल्टी क्या है आप यहां पर देख सकते हैं तो अगर देख आपकी WordPress की वेबसट है इसमें यहां पर अपनी website का Mobile वरिशन बनना चाहते हो तो आपके पांस यहां पर रास्ता होगा वह है कि आप अपनी website को Mobile वरिशन में होगा इसे आपकी website यहां पर SEO में बहुत ही ज्यादा इफ्यक हो सकता है तो इसी एरिजन से यहां पर आपको कुछ अलग करके दिखाने वालों आज की वीडियो में विधावर डॉमिन चैंजिंग आप यहां पर जैसे को यूजर आपकी website मोबिल में ओपन करेगा तो आपकी यहां पर की डिजैन चैंज हो जाएगी जैसे कि अब यहां पर अब डेश्टोप पे जान दीजे यहां पर हमारे पांस एक wordpress की website ओडरी ओपन है इसे यहां यहां पर बड़ा नेटिशन मेन हो, इसके बाद यहां पर कोई भी यूजर यहां पर पोस्ट ओपन करता है तो इसके अंदर का सो इससेrav इससे कंडन इसार से डिखाई दो,それでは बाद यहां पर sidebar हो यह desktop का अलग भी और इसके बाद यहां पर मनाएंगे कि mobile में आपकी website वह किस तरह से different दिखाएगी आपके compare to desktop तो देखेश के लिए यहां पर आपने desktop सबसे बिले देख लिए कि जैसे को user हमारी website desktop में ओपन करेगा तो इसके लिए हमारी website मोबिल में ओपन करेगा तो अलग आना चाहिए जैसे कि यहांपे मैं को एक्जामबल दिखाता हूं कि कि इस तरह का लेवट यहांपे यूजर को आना चाहिए कि कोई भी यूजर हमारी website मोबिल में ओपन करेगा तो तो इसके लिए हमें आपको एक एक अग्जामबल दिखाता हूं तो अब यहांपे आपको यहांपे मोबिल के स्क्रीन देखा देगी तो हमें यहांपे आश्कूडि में ऐसा करना है कि जो कोई भी पोश्ट ओपन करके देखाता हूं ताकि आपको ज़्यादे समझ में आजएगा कि एक्च्वल की स्तरा से यहांपे हम आज की वीडियो में जो सब कुछ करने वाला है कि जैसे को यूजर हमारे website मोबिल में ओपन करेगा तो अलग लियावट यहांपे वापन करेगा तो यह मोबिल में है वह अई-उन में चाहिए और यहांपे जोडेक्स्टोब में है वह इंट्रीगल थिम है तो दोनों अलग अलग तिमें लेकिन यहां पर हमें ऐसा करना है कोई भी विजटेर अगर हमारी वेश्ट अमोबिल में ओपन करे तो आय मिज़ा ने चाहिए और अगर क कोई फी यूजर हमारे डास्टाप में पर गरहे तो यहाँ प्रेखल आनी चाहित है तो इसकेले सबसे बढ़ना पड़ेगा दास्टाप में इसके सबसे बढ़ना पड़एगा कि वड़परस की लगें डास्वरूर्ड में इसके बदेब को आपको इस्ट्रोल करना आपकी WordPress की website में तो देखिए आपके समने यहां पर प्रहेरवाल अप्रगिन आचुका है देखिए एने आपके डेक्स्ट्रोप ले अलग डिजैनिंग तो देखिए आपके प्लगिन सक्सेस्फूली इस्ट्र होसो का इसके बद यहां पर मैंने इसे एक्टिव भी कर दिया है तो जैसे आपको यहां पर धेर सारे ऐसे ओप्शियों दिखातेगे कि आपको जो कौन-कौन से मोबैल म से Mtinação करने हमने? रहें, आपको कौन से में बिखाता। है यहां पर दिखातेगा कि कोई भी यह पर वबेद को अगर करता है तो हम यह पर देने है आयों मेंग इसके बद अगर टेबलोग एक्टो यहांप में अपको लेखेर सेंग सेव होता है, मैं आपको यहां पे दिखाता हूँ, अजगी। हो चुका एक बाद यहां चाहिए में और रिफ्रस्ट्डूल यहां पे किसी भी प्रकता इफ्क नहीं हाईगा। यहां पर आपका Tech car ч यहां पर आपको यहां फोप्ल करना की कोशिरंब करता हूँ तो अब को यहां पर अलग लेशा ने की देखना वलह बात यहीं है इस प्लग ज होग दिखाता हूं तो दखें यहां पर मोबाल में अलग ओपन हो चुकी है इसके लिए आपको यहां पर आपकी थीम को होड़ा करना पड़ेगा तो आसानी से आप यहां पर यहां पर सेटिंग और इसके बाद निविगेशन मेनू अगरे एड़ कर सकते हो लेकिन यहां पर थीम डिफ्रेंट हो कर दो आपकी लेकिन उन्हां यहां